अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Sajid Hasan. T twenty के अंदर एक कम तरीन स्कोर बन चुका है और वो स्कोर बनाया है बिग बैश लीग के दौरान। इसके अलावा बताएंगे आपको कि मेसी वर्ल्ड कप का फाइनल क्यों नहीं खेलेंगे। अर्जेंटीना के कप्तान हैं Lionel Messi, वो वर्ल्ड कप का फाइनल नहीं खेलेंगे, इसकी वजूहात क्या हैं। लेकिन उससे पहले बात होगी कि टी ट्वेंटी के अंदर सबसे कम तरीन स्कोर क्या था और अब क्या है। टी ट्वेंटी के अंदर सबसे कम तरीन स्कोर है पंद्रह रन, जो बनाया है सिडनी थंडर ने एक मैच के दौरान। आज ही ये मैच हुआ है और इसके अंदर कम तरीन स्कोर बना है पंद्रह रन। और इसके अंदर ख़ास बात यह है, वैसे तो ये रिकॉर्ड ही एक ख़ास बात है, लेकिन ख़ास बात यह है कि कोई भी बैट्समैन जो है उसने डबल फिगर के अंदर दाखिल नहीं हुआ और पंद्रह रन वो रन हैं जो अब तारीख़ के अंदर टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के अलावा क्रिकेट की तारीख़ के अंदर जितने भी फॉर्मेट होते हैं उसके अंदर सबसे कम तरीन स्कोर जो है पंद्रह रन, वो सिडनी थंडर के नाम आया है और ये कम तरीन टोटल है किसी भी टीम की जानिब से। अब बात होगी वर्ल्ड कप के फाइनल की। मेसी वर्ल्ड कप का फाइनल नहीं खेलेंगे, इसकी वजह यह है कि वो हैमस्ट्रिंग इंजरी का शिकार हो गए हैं। क्रिकेट के अंदर देखा था हमने कि हैमस्ट्रिंग इंजरी होती है, लेकिन अब फुटबॉल के अंदर ये बात सामने आई है कि हैमस्ट्रिंग इंजरी का कोई शिकार हो जाए तो उससे खेलना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। और अगर अर्जेंटीना जीत गया वर्ल्ड कप तो मेसी जो है वो वो मैच नहीं खेल पाएंगे जिसकी उनको शिद्दत से तलाश थी। पांच वर्ल्ड कप मेसी ने खेल चुके हैं और ये आखिरी वर्ल्ड कप है। वो वैसे ही कह चुके हैं कि आखिरी मैच के बाद वो रिटायर हो जाएंगे। अब देखना यह है कि मेसी की इंजरी सही होती है या नहीं, या वो वर्ल्ड कप के फाइनल से मैच से बाहर हैं, या फिर वो किसी भी वक्त थोड़ी सी मेहनत करने के बाद वर्ल्ड कप फाइनल खेलने के लिए दस्तयाब होंगे। ये आने वाला वक्त बताएगा।